नमस्कार दोस्तों, आज हम करेंगे कक्षा बारहवीं की मैथ की असाइनमेंट जो अट्ठाईस October को आपके हमने आपके पास भेजी थी। ये chapter 2 जो आपका inverse trigonometric function है उस पर डिपेंड है, और जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम इसमें आपको असाइनमेंट में देते हैं, इसलिए आप घर से ट्राई किया करो। और अगर आप ना हो तो तीन चार दिन बाद जब हम वीडियो डालते हैं तो वीडियोस की हेल्प से आप इनको खुद से समझ के दोबारा ट्राई किया करो। जैसे पहला क्वेश्चन इसमें है आपके पास, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सेकंड है और थर्ड है आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है, ऐसे फोर्थ फिफ्थ, ये सारे क्वेश्चन हम आपको करवाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका question number first, write down the range of the principal value branch of sine inverse x and cos inverse x. यानी साइन inverse एक्स और cos inverse x दोनों की हमें क्या लिखनी है, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच लिखनी है। तो प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच ये आप इनकी याद रखनी पड़ेगी आपको। जो साइन inverse एक्स की होती है ये टेबल आपकी दी हुई है, टेबल आपकी बुक में दी हुई है, पेज नंबर फोर्टी पे जो एनसीईआरटी की बुक है उसे मिल जाएगी आपको। तो साइन inverse एक्स की होती है दोस्तों माइनस पाई बाई टू से pi by two, minus pi by two से पाई बाई टू, ठीक है, यहाँ ब्रैकेट क्लोज आएगी। और जो cos inverse x की है दोस्तों, cos inverse x की होती है जीरो से पाई, ठीक है, इसकी होती है जीरो से पाई। तो ये दोनों आपको आपको ध्यान रखनी है, ये sine inverse x cos inverse x की है। ऐसे सभी की आप वहाँ से टेबल से निकाल सकते हो। एक नंबर में क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर दो पे चलते हैं। दो देखिए, find the principal value of sine inverse one by under root two, यानी हमें किसकी प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी है, प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी है हमें साइन inverse और one by under root two की, ठीक है। अब इसमें ये यूज होगी, ठीक है, इसलिए ये यूजफुल है, इनको ध्यान रखना है। इसमें कैसे यूज होगी, जैसे हम इसको क्या मान के चलते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों इसमें क्या करते हैं हम, इसमें जब भी आपको प्रिंसिपल वैल्यू किसी की निकालनी हो तो इसको लेट मान के करना पड़ेगा। तो हम मान लेते हैं let sine inverse one by under root two, इसको y मान लेते हैं, यानी इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच हमने क्या मान ली, y मान ली। अब ये साइन inverse है, ध्यान रखना, ये उस साइड चला जाएगा, क्या हो जाएगा, इस साइड तो one by under root two बच गया, और ये साइन inverse था उस साइड जाए क्या हो जाएगा, साइन वाई हो जाएगा, ठीक है।
अब हम क्या करेंगे, हमें पता है one by under root two sine कब होता है, sine one by under root two होता है साइन पैंतालीस डिग्री पे, ठीक है, is equal to sine y. इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, साइन वाई इधर कर लूँ और इधर लिख दूँ साइन पैंतालीस डिग्री को लिख सकते हैं हम साइन पाई बाई फोर लिख देंगे। साइन से साइन साइन कैंसिल हो गया तो वाई की वैल्यू दोस्तों कितनी आ गई आपके पास, पाई बाई फोर, ठीक है। अब ये पाई बाई फोर जो वैल्यू आई है ये प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच कब कहलाएगी, जब ये इस रेंज के बीच होगी, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच। तो जब आप यहाँ पैंतालीस डिग्री रख रहे हो ना, तभी आपको सोचना है, तो वन बाई अंडर टू की वैल्यू ऐसी रखनी है जो इस रेंज के बीच हो। तो ये इस रेंज के बीच है, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच, तो ये क्या आ जाएगी आपकी, यहाँ पे हम लिख देंगे लास्ट में sine inverse one by two under root two की प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच क्या आ जाएगी, पाई बाई फोर आपका आंसर हो जाएगी, ठीक है। बस ये आंसर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आप पढ़ लो एक बार। The value of cos inverse cos three pi by two is कौन सी होगी, इन चार ऑप्शन में से बतानी है। किसकी वैल्यू निकालनी है हमें, कोस फिर इनवर्स है और कोस है फिर कितना, थ्री पाई बाई टू, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखना, कई बच्चे क्या कर देंगे इसमें, कोस इनवर्स कोस इधर कितना है थ्री पाई बाई टू है, इससे ये कैंसिल कर देंगे तो पाई बाई टू आपका थ्री पाई बाई टू आपका आंसर आ गया। ये गलत है। प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच इसलिए सीखी थी हमने क्योंकि वो यहाँ पे यूज होगी, ठीक है। कैसे यूज होगी अब दिखाते हैं आपको। पहले तो ये देख लो ये गलत क्यों होगी। यहाँ से आपकी वैल्यू कितनी आ गई, three pi by two answer आ रहा है। क्या थ्री पाई बाई टू इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में आ रहा है? इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच अभी अभी हमने लिखी थी, जीरो से पाई थी, ये लिखी थी ना, ये रही जीरो से पाई थी इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। मैं इसलिए लिए है दोनों क्वेश्चन ताकि आप दोनों क्वेश्चन को समझ जाओ अच्छे से, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच क्या कहाँ काम आती है। चूँकि ये थ्री पाई बाई टू तो ज़्यादा हो गया पाई बाई टू से, पाई से ज़्यादा हो गया, ज़्यादा हो गया ना, तो इसमें बिलोंग नहीं करता है ये, इसलिए ये इसका गलत है। तो पहले इसको ऐसे तोड़ना पड़ेगा कि ये इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में आ जाए, तो इसको हम क्या करेंगे, कोस इनवर्स, ये स्टेप आपको ध्यान रखने पड़ेंगे। इसको लिख देंगे cos two pi minus pi by two लिख सकते हैं इसको, ठीक है, क्योंकि cos two pi minus theta, ठीक है, जब इसको खोलोगे ना आप, जब इसको खोलोगे तो टू यहाँ से और टू टू कितना आ जाएगा फोर पाई और माइनस पाई कितना आ जाएगा, वही थ्री पाई बाई टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं, ठीक है, लिख लिया हमने। अब हम क्या करेंगे, Cos inverse cos two pi minus theta क्या होता है, कोस थीटा होता है, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान रखना है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, cos, cos two pi minus theta, ये थीटा है तो ये कितना आ जाएगा, कोस पाई बाई टू आ जाएगा, ठीक है। और अब देखिए, अब काट दो, कोस से कोस कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे क्या वैल्यू आई, पाई बाई टू। अब ये पाई बाई टू वैल्यू देखनी है, जीरो से पाई के बीच में बिलोंग कर रही है, कर रही है, बीच में होगी वैल्यू, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच यहाँ काम आती है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों, ए ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। तो मुझे लगता है आपको प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच इन क्वेश्चन से अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर पढ़ लो एक बार। फोर क्वेश्चन है, show that sine inverse two x under root one minus x square किसके इक्वल होगा, टू कोस इनवर्स एक्स के। ये शो दैट करना हमें, एक्स कहाँ होना चाहिए, वन बाई अंडर टू से बड़ा और लेस देन वन होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन को हमने देख लिया। तो पहले हम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर है ये। क्वेश्चन नंबर फोर में हम क्या लेके चलेंगे दोस्तों, एल एच एस साइड लेके चलते हैं। पूरा क्वेश्चन नहीं लिख रहा हूँ मैं। और ये हमने लेके चली है sine inverse two x under root one minus x square लेके चलेंगे और प्रूव कर देंगे वो वाली साइड। इसमें दोस्तों याद रखना हमें लेट करना पड़ेगा, तो यहाँ पे बहुत ध्यान से लेट करना है। कोस इनवर्स एक्स प्रूव करना है तो थीटा को आप मानो, सॉरी एक्स को, एक्स है ना यहाँ पे, एक्स को हम मान लेंगे कोस थीटा, ठीक है। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी दोस्तों। थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये कोस उस साइड जाके इन्वर्स हो जाएगा, यानी कोस इनवर्स एक्स हो जाएगा। ये थीटा की वैल्यू आ गई, ये लेट की थी हमने एक्स की वैल्यू। तो जहाँ जहाँ इसमें एक्स है वहाँ कोस थीटा पुट हो जाएगा। तो साइन इनवर्स टू क्या हो जाएगा, कोस थीटा, और इधर क्या हो जाएगा, one minus cos square theta हो जाएगा, एक्स स्क्वेयर है तो कोस स्क्वेयर थीटा हो जाएगा। तो ये दोस्तों आ गया sine inverse two cos theta, और one minus cos square theta होता है दोस्तों साइन स्क्वेयर थीटा होता है और उसका अंडर रूट है, ठीक है। ये अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, sine inverse two cos theta, और यहाँ पे ये इससे कट जाएगा स्क्वेयर रूट से अंडर रूट, यहाँ क्या बचा, क्या बचा साइन थीटा, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ गया, sine inverse two cos theta sine theta क्या होता है दोस्तों, ये ध्यान रखो साइन टू थीटा होता है फॉर्मूला ट्रिग्नोमेट्री का। और साइन से ये कट जाएगा, क्या बचेगा यहाँ पे टू थीटा, और वापस हम क्या करेंगे टू थीटा की जगह इसकी वैल्यू रख देंगे थीटा की, कोस इनवर्स एक्स की जो, ठीक है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये हमें प्रूव करना था, हम ये लेके चले थे, ये हमने प्रूव कर दिया, तो हैंस यहाँ पे लिख दो प्रूव्ड। अब क्वेश्चन नंबर चलते हैं फिफ्थ की तरफ।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें प्रूव क्वेश्चन नंबर फाइव है, prove that tangent inverse x plus tangent inverse two x और वन माइनस एक्स स्क्वायर क्या होता है, tangent inverse three x minus x की क्यूब और ओवर में one minus three x square. तो इसको आप दोनों तरफ से प्रूव कर सकते हो। थोड़ी सी कंडीशन दी है कि जो मोड एक्स है वो less than one by root three होना चाहिए, तो दोनों तरफ से आप प्रूव कर सकते हो। तो आर एच एस साइड से हम प्रूव करते हैं इसको। देखिए दो फॉर्मूले भी यूज हो जाएंगे, आपको पता भी चल जाएगा। जैसे आर एच एस साइड है tangent inverse three x minus x की cube divide by one minus three x square, ठीक है, वही वाला है। हमें टेंजेंट में प्रूव करना है तो अब की बार एक्स को क्या मान लेंगे, जिसमें ही प्रूव करना हो। पिछली बार कोस में प्रूव करना था तो कोस मान लिया था, अब की बार क्या मान लेंगे एक्स की जगह टेंजेंट थीटा। तो ये भी एक हिंट है, आप ध्यान रखना। और यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, टेंजेंट इनवर्स एक्स आ जाएगी। थीटा है टेंजेंट है, उस साइड जाके इनवर्स हो जाएगा, टेंजेंट इनवर्स एक्स, ठीक है। ये आ गई। अब ये वैल्यू जो है इसे पुट कर लेंगे, जहाँ जहाँ भी आपको एक्स दिखाई दे रहा है वहाँ पुट कर देंगे। थ्री आगे क्या आ जाएगा, टेंजेंट थीटा एक्स की जगह, यहाँ पे एक्स की क्यूब है यानी टेंजेंट थीटा की क्या हो जाएगी, cube, one minus three x square है तो कितना हो जाएगा टेंजेंट स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब आपको पता है दोस्तों ये जो फॉर्मूला है ये किसका फॉर्मूला है, three tangent theta minus tangent cube theta over में one minus three tangent square theta. ये फॉर्मूला होता है दोस्तों टेंजेंट थ्री थीटा का, आप ध्यान रख लेना, आपके फॉर्मूले दिए हुए हैं बुक में। तो ये फॉर्मूला होता है इसका। अब वही बात है, इसमें टेंजेंट से टेंजेंट कैंसिल हो गया तो कितनी वैल्यू आ गई, थ्री थीटा। अब हमें देखिए चूंकि थ्री थीटा प्रूव करना नहीं है तो थीटा की जगह वापस किसकी वैल्यू रख देंगे, थीटा की। तो जो क्या वैल्यू थी, टेंजेंट इनवर्स एक्स, तो टेंजेंट इनवर्स एक्स पुट कर दी। अभी भी हमारा क्वेश्चन नहीं हुआ है, इसको लिख देंगे टेंजेंट इनवर्स एक्स प्लस में टू टेंजेंट इनवर्स एक्स लिख देंगे, क्योंकि टू और एक मिलके क्या हो जाएगा, वापस थ्री टेंजेंट इनवर्स एक्स हो जाएगा। अब इस चीज़ ये तो हमें चाहिए है, देखो लेफ्ट साइड ये हमें थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ये तो हमें चाहिए है, इसको बदल देते हैं, तो ये तो यूं का ही रख लो टेंजेंट इनवर्स एक्स, और ये वाला फॉर्मूला बुक में दिया हुआ है, क्या होता है ये, ये होता है टू टेंजेंट ए वाला फॉर्मूला है, टू टेंजेंट इनवर्स एक्स किसके वाला होता है, ये होता है आपका tangent inverse two x over में वन माइनस एक्स स्क्वायर होता है। ये फॉर्मूला जब आप खोलोगे तो ये आपका क्या आ जाएगा, यही हमें प्रूव करना था। देखिए क्वेश्चन में आप देख सकते हो, राइट साइड लेफ्ट साइड देख लो आप, ये वैल्यू लेके चले थे और हमने लेफ्ट साइड प्रूव कर दी, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दो हैंस प्रूव्ड, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, जल्दी ही आपके लिए अगले असाइनमेंट की वीडियो लेकर आएंगे, इसलिए हमारे साथ बने रहें और आप असाइनमेंट को ज़रूर किया करो और जल्दी से जल्दी करके ग्रुप में भेजा करो। ये आपकी बुक के क्वेश्चन है, अलग से नहीं है, एक दो क्वेश्चन अलग से होता है। चलिए, thanks for watching, bye bye friends.